शान्ति की शक्ति से शान्ति जग में लानी है शान्त मन हो तन हो शीतर शान्त मन हो तन हो शीतर ऐसे दुनिया बनानी है शान्ति की शक्ति से शान्ति जग में लानी है शान्ति की शक्ति से आज चोदा डिसेंबर दो हजार एक्टिस बाप दादा के महावा के हैं मीटे बच्चे तुम अभी सच्चे सच्चे सत संग में बैठे हो तुम अभी सच्चे सच्चे सत संग में बैठे हो तुम्हें सच्च खंड में जाने का मार्ग सत बाप बतला रहे हैं जितने भी नाम सत संग के दुनिया में हैं सत ही कहते हैं गौड इस टुथ किसी को गौड का पते ही नी वो कौन है कहां रहता है कैसा है क्या है कि वो ही हमारा बाप है आत्माओं का बाप है किसी को पता ही नहीं है तो वो सत्य का संग कैसी हो सकता है नाम रख दिया है सत्संग है वो जूट खासंग मनुश्यों को देखते है वो गुरूँओं को देखते है वो और सत्य है तो क्या करते हैं सच्छखंड यानि सत्यु सुर्ग में जाने का रास्ता बतला रहे है सत्य नराइन की सच्ची सच्ची कथा सुना रहे हैं प्रशन है किस निश्चे के आधार पर पावन बनने की ताकत स्वथा आती है एक निश्चे बैठ जाए पावन बनने की, शक्ति जालिय बनने की, सतो बजान बनने की ताकत आटोमेटिकली आ जाएगी ऐसे कुछ निश्चे है? कौन सा विश्वास बैठ जाए? सुनो ध्यान से, उत्तर यदि निश्चे हो कि इस मृत्यू लोग में, यानि कल्यूग में अब हमारा ये अंतिम जनम है और इस पति दुनिया का विनाश होना है क्या निश्चे होना जी है? यहां हमारा अंतिम जनम है और इसके बाद इसका विनाश हो जाना है ये कल्यों की दुनिया रहने वाली नहीं है और बाप की शिरिमत है पावन बनो तो पावन दुनिया के मालिक बनेंगे पावन बनो तो पावन दुनिया के मालिक बनेंगे क्यों प्यों प्यों बनना है रिवार देखो क्या है पावन दुनिया का मालिक कोई छोटा मोटा चीज नहीं है लक्षमी नरायन जैसे बन जाएंगे यही तो राज्योग है और इस बात के निश्चे से पावन बनने की ताकत सुटा आती है मेनत नहीं करने पड़ेगी बस इसी निश्चे के नशे में रहो यही तो योग है इसी निश्चे में रो योग लगावा है आपका ताकत आरी है सिर दिरे गीत है आखिर वो दिन आया आज कौन सा दिन जिस दिन को तकते थे वेट कर रहे थे ओम शांती मीठे मीठे रूहानी बच्चों ने गीत सुना यह गीत तुम्हारे लिए हीरे जैसा है और जिनों ने बनाया है उन्हों के लिए कोड़ी जैसा वेल्यू कोई जिन के गीत की वो तो जैसे तोते मौफिक गाते हैं अर्थ कुछ भी जानते नहीं और तुम इसका अर्थ जानते लिए हो समझते हो क्या कि अब वो दिन आया है जबकि कल्यूग बदल सत्यूग आना है यह यह को हो कल्यूग मना पुरानी दुनिया बदल सत्यूग मना पावन दुनिया होनी है मुनुश्य पुकारते भी है हे पतित पावन आओ आओ यहां पर नहीं है पावन दुनिया में कोई पुकारेंगे नहीं तो तुम इस गीत के अर्थ को अच्छी तरह जानते हो और दुनिया वाले नहीं जानते तुम जानते हो भक्ति कर आधा कलब चलता है कब से चला भक्ति माल जापर में क्या हुआ जब से रावन का राज्य शुरू होता है तब से भक्ति शुरू होती है पहले भक्ति शुरू ही की रावना शुरू हुआ पहले भक्ति शुरू ही पहले रावन राज्य बुराईयों में आये तब ढूडा कि भी दुखी क्यों है शांत क्यों है तब किसी ने बुला भक्ति करो पूजा करो पाट करो मनुश्य मत है ये जहां से चुना मुली बक्ती करनी है कि नहीं करनी है थोड़ी करनी कि ज्यादा करनी है सुनो जहां से तो जब से रावन का राज्य शुरू होता है तब ही से बक्ती शुरू हो जाती है यानि बक्ती हो नमेज रावन राज्य हो नमेज सीड़ी उतरनी पड़ती है गिरावट आएगी आएगी अब ये राज है ये राज बच्चों की बुद्धी में बैठा हुआ है मना अब तुम जानते हो कि भारत वासी भारत वासी जब कहते है बाबा यानि देवी देवता हैं जो 16 कला संपूरन थे वोही 14 कला बने है इसका मतलब जरूर 16 कला जो बने होंगे वोही 14 कला बनेंगे न नहीं तो कौन बनेंगे सत्यूगी आदमा ये तेरता में जाएगी न किसकी बात कर रहे है हमारी नि तुम ही चोदा कला बने हैं जरूर तुम ही सोला कला थे अब फिर बन रहे हो फिर कला घरती जाएंगी दुनिया की भी कला घरती है हमारी कला घरती देवताएं गिरे दुनिया भी गिरावट में आगी अमकान जो पहले सतो परधान है वो ही तो तमो परधान जरूर होना ही है तो तुम जानते हो सतो परधान दुनिया सत्यो को तमो परधान दुनिया कल्यो को कहा जाता है सतो परधान वाले ही तमो परधान बने है रहते हैं परधान है किता अच्छा ग्यान है नहीं सतो में भी परधान तमो में भी परधान क्यों? क्यों बने तमो परधान? क्योंकि चुरासी जनम लेने पड़ते हैं तो दुनिया एक ही है नहीं सो होती है इसलिए चाहते भी है नई दुनिया तो नई दुनिया में नया राज्य हो अब नई दुनिया में किसका राज्य था ये भी कोई को पता ही नहीं और तुमको इस सत्तंग से सब कुछ पता पढ़ता है भाबा के ज्ञान सुनते है रोज तो सच्चा सच्चा सच्च संग इस समय यह है तो सच्चा सच्चा सच्च का संग इस समय यही है जो फिर भक्ति मार में इनका गायन चलता है जो इस समय हम सत्य संका कर रहे हैं मुरली पढ़ रहे हैं ग्यान सुन रहे हैं भक्ति मार में इसकी सारी नकल है पूरा भक्ति मार जो हमने किया हमारी एक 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 एक्टिविटी का चल रहा है जो हमने किया हमने किया किया परन्तों तुम जानते हो सच्चा सच्चा सतसंग ये तुम्हारा है सच्चा सतसंग ये तुम्हारा है कि सच्चा सच्चा सतसंग ये तुम्हारा है पाकी जो बक्ति बार में किया आज तक क्रेयर हो गया सच्चा नहीं था बाकी जो भी है वो सब है जूट संग वो वास्तों में सत्संग है ही नहीं बक्ति मारका जो भी सत्संग आज तक है वो वास्तों में सत्संग है ही नहीं उनसे तो गिरना ही होता है गिरना में दुख अशांती बड़ेगी जितनी पाठ पुजा बक्ति करोगे तो यह सत्संग का सबसे बड़ा त्योहार है यह त्योहार है इसका फिर बक्ति मार में छोटे छोटे अलग अलग त्योहार बना दी एक सत्य बाप के साथ संग होता है उसकी कंपनी करते हैं जो सत्य गौड है बाकी और कोई भी सत्य बोलते ही नहीं है बापा ने कहा यह ही जोटकन जोटी माया जोटी काया जोटा सबसंसार तो पहले पहले जोट इश्वर के लिए कह देते हैं कि वो सर्व्यापी है सबसे बड़ा जोट क्या बोला है कि वो सर्व्यापी है सबके अंदर व्यापक है हम सब में परमात्मा का अलफ को ही जोट बना दिया तो तुमें पहले पहले परिचे देना है अलफ का बाप का और दुनिया में तो उल्टा परिचे दे देते हैं जोट तो जोट सच की रती भी नहीं जितना भी बक्ति मार में ग्यान चुना आपने जो बक्ति मार चुना उसमें सच की रती भी नहीं यह हैं ग्यान की बाते ऐसे नहीं कि पानी को पानी कहना जूट है रामायन में लिगा ना राम जी यह संसार है यह नहीं लोग कहते हैं जी मिथ्या संसार है यह संसार तो है ना दुनिया तो है ना मनुश्य तो है ना तो यह है ग्यान और अग्यान की बाते भक्ति मार पूरा क्या है अग्यान ब्लाइंड फेथ अंद श्रदा तो ग्यान एक ही ग्यान सागर बाप देते हैं जिसको कहा जाता है रूहानी ग्यान स्प्रिच्छल नौलेज सत्युग में जूट होता ही नहीं तो रावन आकर सच खंड को जूट खंड बना देते हैं सत्युग को यह कल्युग बना देते हैं और बाप कहते हैं मैं कोई सरव्यापी थोड़ा ही हूँ सारी दुन्या माती है कि उस क्या है सरव्यापी है बापा ने का सच तो मैं ही बताता हूँ सिर्फ एक कोई कहते हैं God is टूस बख़वान के साथ दो वैल्यू दी जाते हैं कुन कोई से हैं God is truth और Love is God Love करना बावा ही सिखाते हैं बाकी तो लव के नाम पर धबे लगाते हैं स्वार्थ का शरीर के प्यार को ही लव समझ लेते हैं तो आत्मिक लव बावा ने सिखाये भी क्या होता है सच तो मैं ही बताता हूँ और मैं आकर सत्य मार अर्थात मार्ग बताता हूँ मैं तो उंचेते उंचा तुम्हारा बाप हूँ बाबा को बोलना पड़ता है मैं तो सचे सचा तुम्हारा बाप हूँ आता ही हूँ तुम ही को वर्सा देने तुम बच्चों के लिए मैं सौगात ले आता हूँ गिफ्ट लेके आता हूं क्योंकि मेरा नाम ही है Heavenly God Father और Heaven हथेली पर ले आते हैं मौडर लेके आते हैं स्वर्ग का है ना हथेली पर स्वर्ग का मौडर लेके आते हैं अब स्वर्ग में होती है स्वर्ग वासी देवताओं की बादशाही अभी तुमको स्वर्ग वासी बना रहे है सब बनना चाहते हैं स्वर्ग वासी दुनिया में किसी को बोलोकर स्वर्ग वासी बनना चाहते हैं तो मारेंगे आपको वो है ना और यहां बना स्वर्ग वासी में स्वर्ग में रहने के काबिल बन रहे हैं सच्चा तो एक ही बाप है इसलिए बाप कहते हैं Hear no evil See no evil Talk no evil ना बुरा देखो ना सुनो ना बोलो कौन क्या है बुरा पूरी भक्ती मारक की बाते शास्त्रों की बाते सुनने भी नहीं है बोलने भी नहीं है देखने भी नहीं है बुराई देखने नहीं है क्योंकि ये सब मरे पड़े है कबरिस्तान है सब श्रीरों को देख रहे हैं श्रीर तो कबरिस्तान में जाना जाना है खतम होना है श्रीर तो बिनाशी है इस सारक कब्रिस्तान है इनको देखते भी नहीं देखना है इस दुनिया को कली को दुनिया को श्रीरों को देखते हुए भी नहीं देखना है यह कैसे हो सकता है देखना भी है नहीं भी देखना है कैसे हो सकता है देखते हुए भी देख रहा है ना अब नहीं देखना कैसे हो सकता है यह जब देखी गया पिर कैसे कहोंगे यह तो बाखे बंद कर लो आखे बंद भी नहीं करनी है आखे भी गुली रखनी है तो फिर देखते हुए भी नहीं देखना मैं आज दिख रहा है आपको क्या हो रहा है पर उसका चिंतन नहीं चलाना है उसके बारे में विचार नहीं चलाना है यह होता है देखते हुए भी नहीं देखना तुमको क्या करना है फिर लायक बनना है नई दुनिया के लिए क्योंकि इस समय सभी पतित हैं गोया स्वर के लायक नहीं है बाप कहते हैं तुमको रावन नलायक बनाया है आदा कलब के लिए फिर बाप आकर लायक बनाते हैं सभी नलायक होगे थे न तो उनकी शिर्मत पर चलना पड़े तो उनकी शिर्मत पर चलना पड़े फिर चलो तो सही जैसे बाबा कहता है फिर जवाबदारी सारी उन्हीं पर है मैं आपको कोई काम बोता कर दो नुकसान फैदा मेरा होगा ना मैंने का है ऐसे बाबा कहता है तुम करो सी फिर देखो रिजल्ट का मिलती है उसकी मैं जवाब दूँगा कर तुम्हारा नुसान होजाए तुम्हारे कोई प्रॉल्म आजाए ये इंडिस्ट्रे बठाना है बाबा कहता कर दो देखो रिजल्ट कि बाप ने सारी दुनिया को अकेले आपका नहीं सारी दुनिया को पावन बनाने की जवाबदारी उठाई है हर एक कोई कोई प्रॉल्म है कि पूछ से बाबा ये कैसे हो के मिलसान कैसे हो गया होई निस्टा किसी का नुसान इसका मदद वो जो मत देंगे वो कल्प पहले वाले ही देंगे जो पिसले सेकर में दी थी जिसे कल्ली सद्दुग बना था वो ही देंगे इसमें मूझना नहीं चाहिए कन्फूजन बिल्कुल नहीं होनी चाहिए अब क्या करें जो पास्ट हुआ एक सेकंड पहले भी था क्या कहेंगे ड्रामा अनुसार हुआ ऐसे नहीं हुआ उसने ऐसे नहीं बोलना चीए उसको ऐसे नहीं करना चीए उसने गल्ट किया नहीं ना उसने खुद किया ना बाबा ने किसने किया ड्रामा परमान लिखा ही ऐसा था ऐसा ही होना था ये बड़ा इंपॉर्टन्ट है समझना क्या कहेंगे ड्रामा अनुसार हुआ बात भी खलास उसके बारे में सोच ना ने और शिर्मत के फिर क्या करना क्या फिर शिर्मत कहती है ये करो स्टाप करके पिर बाबा कि मुली पढ़ो मुली बाबा ने कहा करने के लिए वो करो मुली pair लिखा आगए तो करना चाहिए ये वो जवाबदार खुद है क्योंकि वो ही कर्मो का दंड दिलाते हैं तो उनकी बात को मानना चाहिए फैसला तो उसे नहीं करना है जो कह रहा है क्यों परवा करते हम अपना दिमाग क्यों लगाते है कहते हैं मीठे बच्चे असली बात आगी सारी ग्यानता नमबर कुछ नाया एक लाइड में सारी जवाब आगी क्या कहते हैं मीठे बच्चे गरस्त व्यवार में रहते ये अंतिम जनम पवित्र रहो क्योंकि इस मृत्य लोग में ये हमारा अंतिम जनम है अब ये बात कितनी गहरी बात है अब ये बात जब समझे तभी तो पावन बन सके तो बाप आते ही तब है जब पति दुनिया का विनाश होना है स्थापना और विनाश दोनों सासा चल रहे हैं पहले स्थापना फिर विनाश ऐसा होता है ना अक्षर भी अर्थ सहीत लिखना पड़े ऐसे नहीं स्थापना पालना विनाश स्थापना पालना विनाश लिखेंगे नहीं पहले स्थापना फिर विनाश फिर पालना अभी तुम बच्चे जानते हो हम पढ़ करके उच्पद पाएंगे खेल मदार सारक्ष पर है पढ़ाई पर हम पढ़ कर पढ़ करके उच्पद पाएंगे तो ये बुद्धी में हड़ी रहना चाहिए जिगर तक पहुंचाना चाहिए दिलत अंदर तक पहुंचाना चाहिए इनर कोर में पहुंचाना चाहिए आपके हट के क्या? कि पढ़ करके हम पूंच पद पाएंगे अब कई बच्चे हैं जो भल समझाते अच्छा है पर तू हड़ी वो सुख किसी को है ही नहीं समझाते हैं अच्छा हैं पर अपने को देखो वो इतना जिगरी सुख खुशी होने चाहिए, सुख होना चाहिए वो है ही नहीं तोते मिसल याद करते हैं ना सिर्फ सुनाने के लिए सुनाते हैं अपना अनभव पैक्टिकल तो कुछ किये ही नहीं है तो तुम्हारी बुद्धी में भी हड़ी धारना होनी चाहिए हड़ी की बाप होते हैं हड़ी धारना की बाप होते हैं मास उपर होता है हड़ी अंदर होती है तो यसे शीरी के अंदर आत्मा है आत्मा के अंदर जाने चीए बात तुम जानते हो ये जो भी शास्तर है सब भक्ति मारक के हैं इसलिए समझाया जाता है अब जज़ करो शास्तर भी पढ़े तुमने भक्ति मारक भी देख लिया अब ग्यान मार भी देख लिया अब जज कर सुनाई बात पर विश्वास नहीं करना है सुना है फिर बुद्धी से समझना है भक्ती मार में बुद्धी का ताला बनता समझाई कुछ नहीं सुनी सुनाई बातों पर विश्वास किया अब ग्यान वार में सुना अब समझना है फिर जज़ करो कि सत्य क्या है अब सत्य नरायन की कथा तुमको एक बारी बाप ही सुनाते हैं वो तो सुनते आए अब बाबा सत्य में नरायन बनने की सत्य कथा सुना रहे हैं बाप ही सुनाते हैं God is truth इसका मतलब बाप कभी जूट बोली ना सके तो बाप ही सच बोलकर सच खंड की स्थापना करते हैं सची कथा सुनाते हैं इसमें जूट होई ना सके एक शबद भी जूट नहीं हो सकता तो बच्चों को ये निश्चे होना चाहिए कि हम किसके साथ बैटे हैं बाप के साथ बैटे हैं ना और बाप हम को अपने साथ योग लगाना सिख लाते हैं कैसे मेसे क्लेशन जूटो कैसे मेसे लेशन जूटो वो बाबा सिखाते हैं यानि सच्ची अमर कथा या सच्ची सत्य नरायन की कथा सुना रहे हैं जिस से हम नर से नराएन बन रहे हैं नराएन बन रहे हैं जिस काफिर भक्ती मार में गाएन चलता है उसी के बेस पर हमारे बेस पर सारे शास्तर बनते हैं तो यह बुद्धी में रहना चाहिए सबकी बुद्धिन बैट की बाते वाली हम को कोई मनुष्य नहीं पढ़ाते है चाहिए रिशी मुनी भी है बड़े बड़े मारिशी है कुछ भी है है तो मनुष्य वो नहीं पढ़ा रहे हम आत्माओं को आत्माओं का बाप यानि रुहानी बाप पढ़ाते हैं कौन है वो शिव बाबा जो हम आत्माओं का बाप है वो हम को पढ़ाते हैं बाप ही नहीं है वो टीचर भी है तो शिव बाबा के समोग अभी हम बैटे हैं यानि जब मदबन में आ जाते हैं तो नशा चड़ता ही है मदबन में तुमको refreshment मिलती है तुम realize करते हो है ना तो मदबन में थोड़ा समय भी आने से refresh हो जाते हैं चार दिन जाते हैं मदबन refresh हो जाते हैं यहां कुछ रिफ्रेश होते हैं क्योंकि यहां तो गोरक दंदा रहता है बाहर में तो जाँ घर है घर का काम भी नहीं करना कुछ सफाई भी नहीं करना है रोटी भी नहीं बना नहीं जरो खाना ही खाना जरो इसलिवाब पर कोई बिजनस ही नहीं है कोई काम धंदा ही नहीं है कुछ भी तो बाप कहते हैं हे आत्माएं तो बाप जब कहते हैं हे आत्माएं बाप आत्माओं से बात करते हैं अब बाप भी है निराकार उनको कोई जानते ही नहीं ना ब्रह्मा विश्नु शंकर को जानते हैं मुख्य देवता ब्रह्मा विश्नु शंकर तीनी है बाकी तो तेत्री गुर्दे भी देता है जानते हैं नहीं कोई भी अब चित्र तो सब के पास है मुर्थी बनानी है वो सब के पास हो सकती है कागस का चित्र देख कोई तो फार देते हैं कोई तो फिर देखो कितना दूर दूर जाकर कितनी पूजा आदी करते हैं नि चार धाम जाएंगे पता नहीं कहां कहां जाते हैं कितनी पूजा करते हैं अरे चितर है ना मुर्ती है ना वो तो घर में भी रखे हैं ना घर में भी रखी होती है फिर इतना दूर दूर जाकर बटकने से क्या फाइदा अभी तुम बच्चों को ये ग्यान मिला भ्यान मैंने समझ मिली है बुद्धी का ताला खुला है इसलिए अब वो बाते फालतू लगती है किसको बाक्ति मारकी बाते से फालतू लगती हैं? सबको लगती है उनलती? कोई है जो भी बक्ति करता है मंदिर जाता है कोई नी जाता जाना चाहिए जाना चाहिए अपनी शक्र देख की आने चाहिए अपनी फोटो देख की आने चाहिए मेरी फोटो किस मंदिर में लगी हुई है अब क्रिशन तो यहां भी गोरा या सावरा पथरगा बन सकता है फिर जगरनात कूरी में क्यूं जाते हैं अब इन बातों को भी तुम ही जानते हो तभी तो क्रिशन को शाम सुन्दर कहते हैं क्यूं कहते हैं आत्मा कृषिन की आत्मा की बात है ना आत्मा तमो परदान होने से काली बन जाती है फिर आत्मा पवित्वर होने से सुन्दर बन जाती है तो ये भारत ही गोर्डन एज था पूरा भारत ही सत्युग था, सचकंड था पांच तत्वों की भी नेचुरल ब्यूटी रहती है वहाँ पर शरीर भी ऐसे सुन्दर बनते थे अभी तत्व भी तमो परदान होने के कारण शरीर भी ऐसे सावरे कोई टेड़ा, कोई लूला, कोई लंगड़ा आदी बनते रहते हैं इन कोई का जाता है ना रख ये तो है माया का पॉंप सिर्ब माया का दिखावा है, साइंस का दिखावा है विलायत में बतियां ऐसी हैं जो रोशनी होती हैं बतियां नहीं दिखावी पड़ती वहां भी ऐसे रोशनी होती है सत्युक में भी कैसे होती, वहां पर क्या आते हैं दाज़े दाज़े थे कि वहां पर ना, जब सूरी की किर्ने पड़ती थे थे ना हीरों पर तो हीरे चमकते थे फिर बावन ने का, विमाल आदी तो वहां भी होते हैं साइंस जिसको अभी बहुत गमंड़ा अपने पर है ना, साइंस गमंड़ी भी यहां आएंगे, वो भी आएंगे ग्यान लेने के लिए फिर वहां भी यह एरो प्रेन आदी सब बनेंगे तुम जितना तुम जितना लस्दीक आते जाएगे तो तुम को सब दिखेगा, सब साक्ष्यादकार होगा अब बिजली के कारीगर आदी, यह सब आकर नॉलेज लेंगे थोड़ी भी नॉलेज ली, तो परजा में तो आएंगे खुलर साथ ले जाते है, तो अंतमती ही सोगती हो जाएगी अंतमती जो आपके मेकेनिकल माइंड है, जो भी माइंड है आगे जाके ऐसे लिख लेगा वो आतमा, हाँ, तुम्हारे मौफिक, कर्मा तीत अवस्ता को तो नहीं पाएंगे परफेक्शन पुरी हो जाए, वो नहीं होगा उनका, बाकी आतमा होनर तो ले जाएगी ना, अब टेलिविजन आदी पर दूर बैट देखते रहेंगे, क्या देखेंगे, दिन प्रती दिन, मुसाफरी करना मुश्किल हो जाएगा, दिखा देना करोना ने, कि आना भी क्या क्या इन्वेंशन करके चीजें निकालते हैं, है ना, कितनी साइस कर रही है, इन्वेंशन करती है, कितनी चीजें निकालती है, नेचुरल क्लैमेटीज, आ जाती है, बार बुगाब आ जाती है, मेभी इतने मरते हैं, फ्लर्ड आदी भी होंगे, बार भी आएगी, को भी सुखाया है ना सुखा सुखा के जमीन बना दी उसकी छोड़े तो ना समझर मेरे जिस खा गए एक बारी पर सारा खाज़ेगा सब खाज़ेगा इसे ने बनाई है तो अभी तुम बच्चे जानते हो इस दुनिया में क्या क्या है फिर नई दुनिया में क्या क्या होगा सिर्फ क्या होगा नई दुनिया में सिर्फ भारत खंड ही होगा एक एक कॉंटिनेट होगी भारत सो भी छोटा होगा बाकी सब चले जाएंगे परमधाम में बाकी टाइम में कितना बचा है ये कुछ भी नहीं होगा जो कटा कर रहे हैं आप रहे हैं ये कुछ भी नहीं होगा तुम अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हो किसे पर सांथ हो रहे हैं तुम अपनी राजधानी स्थापन कर रहे हो तुम्हारे लिए पुरानी दुनिया के विनाश की हमारे लिए हो रहा है ताकि हम नई दुनिया में जाएं इस छी छी दुनिया में तुम बाकी थोड़े रोज हो फिर फिर अपनी नई दुनिया में चले जाएंगे ये सिरफ तुम याद करते रहो तो भी खुशी में रहेंगे तुमारी बुद्धी में है कि ये सब खलास होने का है इस दुनिया में कली दुनिया का जो भी कुछ है सब खलास हो जाने का है ये सब इतने खंड रहेंगे नहीं प्राचीन भारत खंड ही रहेगा बल गरस्त व्यवार में रहो घर बार छोड़ना नहीं है काम आदी करते रहो बिजनस करते रहो पर बुद्धी में बाबा की याद रहे आत्मा में क्या है मन बुद्धी मन बुद्धी बिचारी बाबा क्या कहता है बुद्धी देखती बाबा को रहे क्योंकि तुम को ये मनुश्य से देवता बनने का कोर्स उठाना है और गरस वेवार में रहते नौकरी करते गरस में भी रहना है नौकरी बिजनस भी करना है और क्या करना है ये करते क्या करना है बाप को और चकर को याद करो फिर एकांत में बैठकर विचार सागर मन्तन करो अब कुद्रती आपदाएं आएंगी नेच्रल क्लेमिटीज आएंगी जिससे सारी दुनिया खतम हो जाएगी सत्यु में बहुत थोड़े मनुश्य रहते हैं वहां कैनावस आदी की दरकार ही नहीं यहां तो नहरे निकालते हैं यहां तो कितने किनाज खोते हैं नदिया तो अनादी है शुरू से चली आरी नदिया तो सत्यु में जमुना का कंठा होगा वहां सब मीठे पानी के उपर महल होगी वहां पर समुन्दर के पास कोई दुनिया नहीं होगी समय सिर्फ नदियों के पास ही नदिया भी छोट छोटी होंगी कोई डूब नी सकता फस कलास होंगी प्योर वाटर होगा समय है ना वहां पर मारे साथ में महल होंगे ये बॉम्बे तो होगी नहीं इनको कोई नहीं बॉम्बे थोड़ा ही कहेंगे तुम हर एक बच्चे को समझना है क्या समझना है कि हम स्वरक के लिए राजाई स्थापन कर रहे हैं फिर नर्क रहे गई नहीं रावन पूरी खत्म हो जाएगी पूरी विकारों की दुनिया ही खत्म हो जाएगी और राम पूरी स्थापन हो जाएगी यानि तमू परधान प्रिथ्वी पर देरताएं पैर धर ना सके जब चेंज होगी तब पाम धरेंगे अभी कली में कहते हैं कि श्री किसे का जनम हो गया नहीं बापा कहते हैं अभी जनम नहीं हुआ इसलिए लक्ष्मी प्रूफ किया इसका बक्तिमार में लक्ष्मी को जब बलाते हैं तो सफाई आदी करते हैं लक्ष्मी कब आएगी जब पूरी सफाई हो जाएगी मूथ पलिती सब कपड़े तो हो जाएंगे तब होगा लक्ष्मी का आवान करते हैं उसके लिए चित्र रखते हैं मूर्ती रखते हैं परन्तु उनके आउक्यूपेशन का किसी को पता ही नहीं यह लक्ष्मी कौन है कहां से आई किसने बनाया क्या करती है किसी को पता ही नहीं इसलिए कहते हैं आइडल प्रस्थी मूर्ती पूजन करते सारे पत्थर की मूर्ती को भगवान कह देते हैं कितनी मुरुखता नहीं पत्थर की मुरुखती को भगवान समझ लेते हैं भगवान कह देते हैं तो इन सब बातों को तुम बच्चे अभी समझते हो कौन समझा रहा है परमात्मा ही बैठ समझाते हैं आत्मा आत्मा को समझाई ना सके आत्मा कैसे और क्या क्या पार्ट बजाती है वो भी तुम अभी समझा सकते हो तो बाबा आकर हरियर लाइज कराते है कि आत्मा क्या चीज़ है और मुनुश्य तो ना आत्मा को ना परमात्मा को जानते है तो ऐसे मुनुश्यों को क्या कहेंगे क्या कहेंगे ऐसे मुनुश्यों को जो आत्मा परमात्मा को ने जानते अपने को ने जानते अपने बाप को ने जानते मुनुश्यों होते हुए चलन जैसे जानवर मिसल है अभी तुमको ग्यान मिला है सीड़ी के चितर पर किसी को समझाना तो बड़ा ही सहज है सो भी किसी को समझाना भी है तो कैसे समझाना है हड़ी समझाना चाहिए दिल से जिगर से समझाना चाहिए कि हम भारत वासी जो देवी देवता धर्म वाले थे वो कैसे सतो परदान बने फिर सतो रजो तमों में आए ये सबाते धारन करनी होती है तभी विचार सागर मंतन होगा धारना ही नहीं होगी तो विचार सागर मंतन भी हो ना सके ग्यान सुना मुली सुनी और धंदे में लग जाते हैं घर का काम बार का काम नौकली बिजनस में लग जाते हैं विचार सागर मंतन करने का टाइम ही नहीं नहीं तो तुम बच्चों को रोज पढ़ना है सुनी मुली फिर पढ़नी मुली और उसी पर विचार सागर मन्तन करना है बाबा ने आज कौन सी लाइन बोली अच्छा मेरे जीवन में इसका क्या भी पराया है कैसे मेरे जीवन चेंज होगा इससे एक एक लाइन का मन्तन करो बाबा रोज समझाते हैं किसी को समझाने के लिए पॉइंट्स तो बहुत है अब गंगा पर भी तुम जाकर समझा सकते हूँ कि सर्व का सद्गदी दाता बाबा है या पानी की गंगा पुछो उन से पानी सद्गदी करेगा या बाबा करेगा बवान करेगा फिर उनको बताओ तुम क्यों मुफ्त में पैसा बरबाद करते हो अगर गंगा शिनान से पावन बन सकते हैं तो गंगा पर बैठ जाओ गंगा के उपर ही बैठ जाओ बाहर निकलते ही क्यों हो और बाप तो कहते हैं शौसो शौस मुझे याद करो यही है योग अगनी निरंतर मुझे याद करो यह योग अगनी योग अर्थात याद समझानी तो बहुत है परंतू कोई सतु परधान बुद्धी है तो जट समझ जाते हैं अब कोई रजो कोई तमो बुद्धी भी है यहाँ कलास में नंबर वार नहीं बिठाय जाता अगर भक्ति वालों को पीछे बिठाये तो खांस doin को यह आए ना बाबा कहते हैं यह नंबर वार नहीं बिठाये जाता अगर बिठायें तो अगल भक्ति भी ऊच्या हो जाये उसका यह क्या हो गया? ड्रामा प्लैन अनुसार बापा कहते है किंग्रम यानि राजधानी पूरी स्थापन हो रही है फिर सत्यु में थोड़ा ही बाप पढ़ाएंगे इस समय पढ़ा रहें सरव सत्यु में बहुआनी पढ़ाएंगे बाप की पढ़ाई का एक ही समय है फिर भक्ती मार में क्या होगा? जूटी बाते बनाते हैं साफ साफ बापा आफिशली कह रहें सारव उचाज फिर भक्ती मार में जूटी बाते बनाते हैं यू वंडर तो ये है जो पूरे चुरासी जनम लेते है कौन लेते हैं पुरुच रासे नव शिरी कृष्षन उनका नाम गीता पर डाल दिया और जो पुनर जन रहित है उनका नाम गुम कर दिया तो हंडर्ड परसंट जूट हो गया ना सारे शास्तर गीता से निकले हैं और गीता में ही कृष्षन को भगवान बना दिया छोटा बच्चा बना इस ग्यान से वो बच्चा ऐसा बना बाप ने बनाया बाप को यह गुम कर दिया तो बच्चों को बहुतों का कल्यान करना है तुमारा सब कुछ है गुप्त यहां तुम ब्रह्मा कुमार कुमारिया अपने लिए स्वर्ग की सूरिवन्शी चंदरवन्शी राजधानी स्थापन कर रहे हो यह भी किसी की बुद्धी में नहीं आएगा तुमारे में भी भूल जाते हैं तो दूसरे फिर क्या जानेंगे बाबा के बच्चे भूल जाते हैं तो दूसरे क्या जानेंगे तो तुम ये नहीं भूलो तो सदव खुशी मेरो बाबा चाहता नहीं मेरा बच्चा एक भी कभी दुखी हो खुश रहे बस ये बात याद रख लो कौनसी बात कि हम अपने लिए ही सुर्य वंसी चंदर वंसी राजदान इस्तापन कर रहे हैं इससे भी खुशी रहेगी भूलने से ही गुटका खाते कन्विजन्द होती है अच्छा मीठे मीठे सिक कि लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मानिंग रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप को नमस्ते धार्ना के लिए मुक्षार है धार्ना के लिए मुक्षार है हड़ी यानि जिगरी सुक का अन्बो करने के लिए अन्दर से खुशी आए अन्दर सुक लेना है क्या करो उसके लिए बाप जो पढ़ाते है उसे बुद्धी में धारन करना है उसके लिए विचार सागर मन्थन करना है दूसरा इस कब्रिस्तान को देखते भी नहीं देख रहा है श्री को देख लेगा यह तो कब्रिस्तान होने वाला है श्री उससे क्या प्यार करना है तो here no evil, see no evil, talk no evil शास्त्रों की कोई बातों के बार में ना सोचना है, ना देखना है, ना बाते करनी है तो क्या करना है नई दुनिया के लायक बनना है वर्दान कंबाइंड रूप की सेवा द्वारा आत्माओं को समीप संबंद मेलाने वाले कंबाइंड रूप धारी कौन आदब, कंबाइंड मैं और बाबा, कंबाइंड है हमार रूप कंबाइंड है तो क्या करने कंबाइंड रूप जम जितनी भी आत्माओं है इनको अपने समीप समंद मेलेंगे यहां समंद हमारा अच्छा होगा तब ही तो आगे जाएंगे तब ही तो राजदानी में अच्छा पाद मिलेगा हमारे को तो उसके लिए आगे नहीं पड़ेगा कम्बाइन रूप की सेवा करने पड़े अब कम्बाइन रूप की सेवा क्या है बाबा ने कहा सिरफ आवाज द्वारा सेवा करने से प्रजा बन जा रही है लेकिन आवाज से परे स्थिती में स्थित हो फिर आवाज में आओ यानि अव्यक्त स्थिती और फिर आवाज ऐसे कम्बाइन रूप की सेवा वारिस बनाएगी राजा क्वाल्टी बनाएगी आवाज द्वारा प्रभावित हुई आत्माएं अनेक आवाज सुनने से आवा गवन में आवा गवन में आजाती है लेकिन कम्बाइन रूप धारी बन कम्बाइन रूप की सेवा करो तो उन पर किसी भी रूप का प्रभाव पड़ी नहीं सकता खेरें का भाव एक हम सिर्फ मुख से सेवा करते हैं ग्यान से सेवा करते हैं उपर जाओ योग में ने परमधाम पहुंचा बाबा के पास बाबा को साथ लेके आओ कम्बाइन बाबा साथ हो जाओ अब ग्यान के साथ योगी बनो है ला अब योगी बन करके उपर बैटके परमदा में अब आओ योग युक तो करके आओ आओ तब वारिश कौारिटी बनेगी उसके लिए भामने सलोगन दिया साधनों में बेहद की वरागिवरिती की साधना मरज होने ना दो साधनों में बेहद के वराग्य वरिती की साधना मर्ज होने ना दो जितने भी आपको साधन मिल रहे हैं फैसिल्टीज मिल रहे हैं वो आपकी साधना का कमाल है साधना क्या है? आपका तयाग जो आपने तयाग किया हुआ है बेहद के वराग्य क्या है? तयाग जो आपने त्याग किया है त्याग आपने किया साधना में किया है त्याग किया त्याग तपस्या की उसका फल है जो साधन आपको मिले यानि जो उम त्याग कर रहे हैं उसमें छिपा हुआ जो हमारा भाग गया है वो है सारा साधन किसी को पता नहीं साधना कुछ मिल रहे हैं हमारी, क्योंकि आमरे त्याग है यह तो बापने था मदना इस हमझड लो याद रखना, यह त्याग आपने किया हुँ, यह साधना आपने की हुई है, इस से मिला हुए है उसे फसना नहीं उन चीजों से त्यादनों में आपकी साधना कराबना योग तपस्या कराबना हो जाओ साधनों में की लिप्त हो जाओ गई ठीक है ओम चांती